Hello students, very good evening to all of you. Uh, I am Rahul Dev, your host for today, and मेरे साथ हमारे बहुत ही डियरेस्ट स्टूडेंट मुकुल साथ में हैं। uh, मैं मुकुल के बारे में थोड़ा सा बताना चाहता हूँ। मुकुल का सिलेक्शन इसी बार 2024 में फाइनल सिलेक्शन हुआ है uh, Punjab में, Punjab ग्रामीण बैंक में, आरआरबीज़ में। आरआरबी जो स्केल वन officer की की कैडर पे इनका जो पोजीशन है उनमें वहाँ पर सिलेक्शन हुआ है। और अभी इनकी जो ज्वाइनिंग है वो आ गई है उनतीस उनतीस से ये बता रहे हैं कि आपका जो इंडक्शन प्रोग्राम है शुरू हो रहा है।
हाँ जी सर। सर थर्टी और थर्टी वन को इंडक्शन प्रोग्राम है, ट्वेंटी नाइन्थ को ज्वाइनिंग फॉर्मेलिटीज़ और मेडिकल है।
हम्म ओके, तो ट्वेंटी नाइन्थ उनतीस तारीख को जन जनवरी में ही आपका ट्वेंटी नाइन्थ को फॉर्मेलिटीज़ हैं, जहाँ पर कि आपको बताया जाएगा कहाँ आपकी पोस्टिंग है, कौन से प्लेस पे आपको पोस्ट प्लेस बताया जाएगा, किस ब्रांच में रिपोर्ट करना है वो बताया जाएगा।
हाँ, प्लेस बताया जाएगा सर। हाँ जी सर।
और फिर आपका इंडक्शन प्रोग्राम होगा जिसमें कि आपको बताया जाएगा क्या क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होंगी आपकी, है ना, induction programme होगा सारा।
हाँ जी sir, induction programme.
Okay, तो हाँ, मुकुल को आ, पूरी हम IBS की टीम की तरफ से कॉन्ग्रेचुलेशन बोलना चाहते हैं। Congratulation Mukul.
Thank you thank you sir.
तो आपने आ, खुद को तो चलो प्राउड मोमेंट दिया ही है, IBS को बहुत अच्छा, बहुत बड़ा प्राउड मोमेंट दिया है।
हाँ जी। सर प्लेज़र सर।
<laughs> और आ, ये बैकग्राउंड से मोहाली मोहाली के रहने वाले हैं, Punjab से, बट ये पुराना जो पीछे श्री गंगानगर से बिलोंग करते हैं, राजस्थान से। तो जो भी राजस्थान के श्री गंगानगर के स्टूडेंट्स हैं तो आपके लिए एक इंस्पिरेशनल आपके पर्सन आपके साथ सामने बैठे हैं। और जो मोहाली से बच्चे हैं कि अगर आप गवर्नमेंट सेक्टर में बैंकिंग में आप अपना करियर बनाना चाहते हैं तो मुकुल आपकी सिटी से, आपकी प्लेस से आ, ही सिलेक्ट हुआ है। तो आप अगर मुकुल सेलेक्ट हो सकता है उस प्लेस से तो आप भी सिलेक्ट हो सकते हैं बच्चों। इसी इंस्पिरेशन के साथ आगे मूव करते रहिए और आ, जो भी वर्क, हार्ड वर्क है वो बच्चों पुटअप करते रहिए। तो मुकुल का जो बैकग्राउंड है वो बैचलर ऑफ आर्ट्स है। तो जो भी बच्चे आर्ट्स बैकग्राउंड के हैं, अगर उनको लगता है कि मैं बैंकिंग में जाने में इतना ज़्यादा सक्षम नहीं हूँ, कैपेबल नहीं हूँ, तो बच्चों ये बिल्कुल गलत उनकी धारणा है। Because किसी भी फील्ड से बच्चा हो, चाहे वो आर्ट्स से हो, चाहे कॉमर्स से, चाहे टेक्निकल बैकग्राउंड से हो, कोई भी हो, तो आप अपने गवर्नमेंट सेक्टर में, पर्टिकुलरली बैंकिंग में आप अपना करियर बना सकते हैं।
जी सर।
और मुकुल के बहुत ज़्यादा अच्छे परसेंटेज नहीं रहा है प्लस टू में, है ना, सॉरी ग्रेजुएशन में।
अ, सर ग्रेजुएशन हाँ।
तो 2021 में इन्होंने ग्रेजुएशन करी है, साठ परसेंट, मतलब मैं कह सकता हूँ कि एवरेज के आसपास मार्क्स रहे हैं।
हाँ हाँ जी सर।
तो तो एक एवरेज स्टूडेंट भी अगर मेहनत करे, खूब अच्छे तरीके से हार्डवर्क करे, तो जो भी वो चाहे वो बन सकता है, है ना मुकुल, ये कहना?
हाँ जी, हाँ हाँ जी, हाँ जी सर।
ओके, तो आ, मुकुल के अब आ, हम आ, विचार सुनेंगे आ, कि मुकुल ने कैसे प्रिपरेशन करी। तो पहला सवाल मुकुल आपसे है कि आपने कैसे प्रिपरेशन स्टार्ट करी अपनी, और हमारे जो आ, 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 देख रहे हैं बच्चे, तो उनको आप क्या गाइडेंस देना चाहेंगे, क्या मैसेज देना चाहेंगे?
हाँ जी। अच्छा। सर मुझे गवर्नमेंट की तैयारी तो करनी थी, बट मेरे स्कूल में जो सीनियर है मेरे, वो एसबीआई में पीओ लगे थे।
हाँ। हम्म। अच्छा।
तो मैंने उनको बधाई दी थी, तो उन्होंने मुझे पूछा कि तू क्या कर रहा है?
हाँ।
तो मैंने उनको बताया कि मैं कुछ नहीं कर रहा। तो उन्होंने बोला कि आप इसकी तैयारी कर सकते हो।
हाँ, हाँ। हम्म।
तो वो मेरे स्कूल से थे, तो मैं उनसे रिलेट किया, तो मैंने उन पे पूरा विश्वास रख के अपनी तैयारी शुरू कर दी।
हम्म।
तो सर उन्होंने सर मुझे इनिशियल डेज़ में गाइड किया।
तो उन्होंने आपको गाइड किया? ठीक है।
तो मैंने शुरू में सर कंसेप्ट सारे किए थे, एक एक कंसेप्ट किए, उसको रिवाइज़ किया।
हाँ। ठीक है। हम्म।
उसके बाद सेकंड स्टेप में मैंने सर हर एक कंसेप्ट पे प्रैक्टिस की और थर्ड स्टेप में जो एग्ज़ाम मेरे सामने आ रहा था उसके मॉक टेस्ट किए।
प्रैक्टिस करी। मॉक टेस्ट किए।
तो तीन स्टेप में सर मैंने अपनी तैयारी की और सबसे जो इम्पोर्टेंट सर जो इसमें स्टेप रहता है वो इंटरव्यू रहता है।
बिल्कुल। हम्म।
इंटरव्यू की सर वेटेज भले ही ट्वेंटी परसेंट है, बट ये डिसाइडिंग फैक्टर रहता है सर सिलेक्शन में।
हम्म। हम्म।
तो फोर्थ स्टेप सर इंटरव्यू है।
बिल्कुल, बिल्कुल।
तो चार स्टेप में अगर कोई बच्चा एक साल तक तैयारी करे तो उसको ज़रूर सर इसमें सिलेक्शन मिलेगा सर, रेगुलरिटी के साथ तो कर सकता है sir.
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म।
Concept, revision, practice,
ओके। तो मुकुल ने बिल्कुल आसान बना दिया स्टूडेंट्स आप सबके लिए कि चार ही स्टेप हैं। पहला स्टेप है कंसेप्ट रिवाइज कर लो, दूसरा उनको प्रैक्टिस कर लो अच्छे तरीके से, तीसरा मॉक टेस्ट अच्छे से दे लो और चौथा इंटरव्यू की प्रिपरेशन अच्छे से कर लो।
interview important, interview is very important.
तो इंटरव्यू की प्रिपरेशन जैसे आपको आईबीएस ने कराई, तो आपको क्या फ़ायदा हुआ इंटरव्यू प्रिपरेशन में?
हाँ जी सर।
आप थोड़ा सा बताइए बच्चों को जो इंटरव्यू के लिए तैयारी कर रहे हैं।
हाँ जी सर। सर जब मैंने सबसे पहले इंटरव्यू का सोचा था कि मैं कहाँ जाऊँ इंटरव्यू के लिए, तो मैंने सर मोहाली चंडीगढ़ में हर एक इंस्टीट्यूट पे फ़ोन लगा के मैंने पूछा था इंटरव्यू के रिगार्डिंग, बट सर मुझे ना कहीं पे भी सेटिस्फैक्ट्री रिजल्ट नहीं मिला था।
हम्म। हम्म, हम्म।
फिर मैं आईबीएस पे आया और सर आईबीएस पे जब मैंने पहले दिन क्लास लगाई तो मैं सर काफ़ी सेटिस्फाई था कि मुझे काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा यहाँ से।
आपको लगा कि अच्छी जगह पे पहुंच गया हूँ मैं, मतलब।
अच्छी जगह पे पहुंच गया हूँ मैं। और सर आपका भी इंटरेक्शन सर बहुत ज़्यादा हमें खोल एक्सपोजर अच्छा था सर आपके इंटरेक्शन से भी।
हाँ, हाँ। हम्म, हम्म।
और दूसरा जो बैंकिंग फील्ड से रिलेटेड जो लोग थे, जीएम, एजीएम, सीजीएम, तो सर उनके ओरा में भी रह के बहुत चीज़ें हमें सीखने को मिली सर।
हम्म। हम्म, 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 बिल्कुल, बिल्कुल।
तो और जो जो सवाल जो इधर पूछे थे मेरे मेरे कॉलेज से रिलेटेड, मेरा सर इंटरव्यू, मेरा इंट्रोडक्शन नहीं हुआ था।
अच्छा। हाँ, हाँ। हाँ, हाँ, अच्छा, इंट्रोडक्शन में नहीं आया।
मैं जैसे ही बैठा उन्होंने बोला कि आप किरोड़ीमल कॉलेज से पढ़े हो, तो सर उन्होंने मेरे कॉलेज, मतलब मेरा कॉलेज टॉप फाइव में है all over India, तो उन्होंने उसके ऊपर मेरे साथ काफ़ी बात की।
हाँ, हाँ। हम्म, all over India, Delhi university में।
उसके बाद बैंकिंग के एक दो सवाल पूछे जिस पे उन्होंने इतना ज़्यादा दबाव नहीं दिया।
हाँ, हाँ। ठीक है।
और फिर मेरे फादर के बिजनेस पे पूछा, जैसे जीएम सर ने भी मेरे फादर के बिजनेस पूछा, तो जो जो सर ने मेरे से पूछा था उसे ही कंटेक्स्ट में मेरे से सवाल किए गए वहाँ पे पापा के बिजनेस पे।
यहाँ पे भी डेफिनेटली आपके फादर के बड़ा पूछा गया था। अच्छा, तो आपको मतलब कंफर्टेबल लगा इंटरव्यू वहाँ पर?
काफ़ी कंफर्टेबल था सर। मैं मतलब नॉलेज नहीं चेक की थी सर सच में।
हम्म हम्म
उन्होंने ये देखा था कि बच्चे का हिस्ट्री क्या है और बच्चा कैसे बात कर कैपेबल है या नहीं, एटीट्यूड मतलब सीख सकता है या नहीं।
हम्म। कैपेबल है या नहीं है, इसका एटीट्यूड सही है या नहीं है, है ना? चलो वेरी गुड।
और
तो मुकुल ने जैसे बताया कि यहाँ पर उसको काफ़ी ज़्यादा अच्छा एक्सपोजर मिला, जिस क्योंकि यहाँ पर स्टूडेंट्स जो भी आ, आपके इंटरव्यूज़ होते हैं, जो प्रिपरेशन कराते हैं, वो सारे के सारे बैंक मैनेजर उनको दस दस पंद्रह पंद्रह साल हो गए हैं इंटरव्यू ही कंडक्ट कराते हुए। तो और वो पहले ही A G M D G M retired हैं, तो इस इस अच्छी अच्छी पोजीशन से रिटायर्ड हैं, तो उनको पूरा जो सिनेरियो है वो पता होता है किस तरीके से बच्चा किस तरीके से आगे मूव करता है। तो अ, <clears throat> अब हम थोड़ा सा आगे चलेंगे मुकुल। तो मैं मैसेज आपको आपको मैसेज तो आपने दिया कि बच्चों को किस तरीके से पढ़ना चाहिए, अब मैसेज है क्या बच्चों को क्या लगे रहना चाहिए? क्योंकि कुछ बच्चे ऐसे होते हैं कि आ, कुछ टाइम के बाद उनका वो लगता है कि नहीं हो पा रहा है तो कहीं और प्राइवेट जॉब कर लें, तो आपका क्या उसमें विचार है आपके?
बिल्कुल सर, और ये क्वेश्चन सर काफ़ी
क्योंकि जैसे आपका भी मैंने देखा 2021 से आप तैयारी कर रहे हो, 2000 अब 24 में जाके सिलेक्शन हुआ है, दो ढाई साल आपने लगाए हैं इस चीज़ में, तो उन बच्चों के लिए क्या आपका मैसेज होगा?
हाँ जी। हाँ जी सर। सर मेरा मैसेज यही रहेगा उन बच्चों के लिए कि आप जिस टाइम पे पढ़ रहे हैं उस टाइम पे पढ़ें और स्टेप वाइज चले, रेगुलर रहें।
हम्म। हम्म।
आप डेली एक कदम उठाए, ज़्यादा स्ट्रेस ना लें, एक एक कदम उठाए, एक एक कंसेप्ट करके अपना सिलेबस कीजिए। 50 से 60 कंसेप्ट होंगे टोटल हर एक सब्जेक्ट के मिला के।
हम्म हम्म।
सभी को करिए, उसको रिवाइज करिए, प्रैक्टिस करिए। अगर आप इस काम को डिले करते करते एक डेढ़ साल पे ले जाएंगे, जो काम छः महीने का है उसको अगर आप दो साल पे ले जाएंगे तो आपके खुद के अंदर ही सेल्फ डाउट आएगा।
हम्म।
वो सेल्फ डाउट ही आपको बोलता है कि तू प्राइवेट जॉब कर ले या तू कुछ और कर ले।
हम्म। <laughs> हाँ, जब डाउट आता है तो वही होता है, बिल्कुल सही बात है।
हाँ जी, तो स्टेप वाइज काम करिए, कंसेप्ट सबसे इम्पोर्टेंट है, क्योंकि प्री बहुत बच्चे क्लियर करते हैं बट मेंस में कोई शॉर्टकट ट्री, ट्रिक्स नहीं है।
हम्म। हाँ।
उसमें मेंस में तो बस आपका कितनी प्रैक्टिस आपने की है, कितना आप खुद को टॉलरेट कर सकते हो क्वेश्चन के सामने, वही मैटर करेगा।
हम्म हम्म।
तो जिस टाइम आप पढ़ रहे हैं उस टाइम पे पढ़ें, जो काम छः महीने का है उसको छः महीने में ही करें, जिससे कि सेल्फ कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, सेल्फ डाउट नहीं आएगा।
ठीक है। हम्म। हम्म। और बाकी पेरेंट्स भी पुश करना शुरू कर देते हैं फिर थोड़े टाइम के बाद कि आप कहीं और जॉब कर लो अगर नहीं हो रहा है।
हाँ जी। और सर पेरेंट्स कब पुश करते हैं? जब वो पेरेंट्स हमें देखते हैं और सच बोलते हैं।
हम्म।
पेरेंट्स को अगर लगता है कि ये सही नहीं कर रहा, अगर ये पूरा एफर्ट्स नहीं डाल रहा, डेली नहीं पढ़ रहा, तो वो ज़रूर बच्चे की बच्चे का टाइम ख़राब होते देख नहीं सकते।
कि नहीं कर पाएगा। हम्म। हम्म। टाइम बिल्कुल, वो चाहते हैं कहीं और एफर्ट लगा के कुछ और कर ले।
वो एफर्ट लगा के कुछ कर ले, सेटल हो जा, टाइम ना वेस्ट कर।
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो अगर आप बिल्कुल ईमानदारी से प्रैक्टिस करते हैं, आप पढ़ते हैं डेली, तो आपके घर वाले आपको कुछ भी नहीं बोले।
हम्म। <laughs> तो आपको एक साल तो कम से कम इन्वेस्ट करना ही चाहिए इसमें।
एक साल इन्वेस्ट कर, वो मेरी तैयारी का सर फेस क्या था, मैं फादर के साथ था, तो उस फ़ेज़ में मैंने तैयारी अपनी 2022 के दिसंबर में शुरू की थी।
हम्म। हम्म, तो एक साल लगा मतलब पूरा।
1 साल लगा बट सर 1 साल में मैंने 1 दिन का भी गैप नहीं दिया और मेरे पास मोबाइल भी नहीं था।
आपने लिया, चलो वेरी गुड। अच्छा।
मैंने मोबाइल अपना छोड़ दिया था, Instagram वगैरह।
मोबाइल एक बहुत बड़ा हर्डल है, है ना?
मोबाइल बहुत बड़ा हर्डल है सर।
हाँ।
तो लैपटॉप से ही सारी पढ़ाई हो जाती थी, तो किसी के भी लिंक में नहीं था, बस मेरे फैमिली मेंबर्स ही मुझे जानते थे और उसी तरीके से था सर, काफ़ी लिमिटेड।
हाँ। <laughs> तो मुकुल का बहुत ही अच्छा मैसेज है सभी बच्चों के लिए कि आप रेगुलर कंसिस्टेंट रहें और कम से कम एक साल का आप अपने लिए टाइम दें कि एक साल आ, आपको इस पढ़ाई को देना है, उससे पहले क्विट ना करें बच्चों, है ना?
और सर 1 साल का काम भी अगर आप 2 साल तक ले जाएँगे ना, अगर इर्रेगुलर रहेंगे, तो सेल्फ डाउट क्रिएट होंगे।
तो फिर को हाँ, सेल्फ डाउट क्रिएट होगा,
फिर ऐसा नहीं है कि आप कैपेबल नहीं हो, ये है कि आपने टाइम वेस्ट किया है।
टाइम थोड़ा वेस्ट हो जाएगा और जो आप सैलरी एक साल बाद, एक साल पहले कर सकते थे, अर्न कर सकते थे, वो अब एक साल बाद आनी शुरू हो जाएगी, है ना?
1 साल बात करेंगे सर।
हाँ जी। तो अब मुकुल, आपका क्या प्लान है आपके फ्यूचर अभी करियर को लेकर? अभी स्टार्ट कर रहे हो जैसे आरआरबी से, तो क्या प्लानिंग करी कुछ आगे या अभी <laughs> जैसे जैसे दौर लेके चलेगा आपको वहाँ पहुँचेंगे जैसे पहुँचेंगे कैसे?
हाँ जी सर। इसमें मैंने अ, सोचा है, काफ़ी एक्साइटेड हूँ मैं, क्योंकि गवर्नमेंट फील्ड में जाने का मौका बहुत कम लोगों को मिलता है।
हम्म हम्म। हाँ।
सीट्स भी काफ़ी लिमिटेड थी Punjab में, तो एक्साइटेड हूँ सर काफ़ी ज़्यादा बैंकिंग फील्ड से, क्योंकि बैंकिंग एक पिलर है अपनी सोसाइटी का, है ना, लोगों के पैसे वहाँ पड़े हैं, तो एक रिस्पॉन्सिबिलिटी की भाव है।
करेक्ट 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 हाँ। हम्म। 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 रिस्पॉन्सिबिलिटी वाली बात है, बिल्कुल सही बात है।
तो उसको सर काम को मैं सीखना चाहता हूँ अच्छे से और ईमानदारी से, और जैसे ही मैं इस काम में बिल्कुल एफिशिएंटली मैं इसको करने लग जाऊँगा, सीख जाऊँगा, तो उसके बाद सर मैं पीसीएस की तैयारी करना चाहता हूँ।
हम्म, ईमानदारी से करना चाहते हैं। हम्म। अच्छा, आगे जाके पीसीएस के लिए।
हाँ जी सर।
ओके ओके। तो Punjab में ही आप आगे आगे मूव करना चाहते हो, बिल्कुल ठीक है।
Punjab में ही सर मैं आगे करूँगा सर।
तो बहुत अच्छा स्कोप है। आ, वैसे तो आप बैंक में भी आगे इंटरनल प्रमोशन के थ्रू आगे स्केल टू स्केल थ्री officer बन बन सकते हैं, बन जाएंगे कुछ टाइम के बाद इनफैक्ट।
हाँ जी सर, बिल्कुल बिल्कुल सर।
बट डेफिनेटली आपका जो अगला टारगेट है, एम है, वो आपका तैयार रहना चाहिए कि मुझे क्या करना है आगे।
जी सर।
नेवर स्टॉप वाली बात होती है कि कहीं पर भी आप सेटिस्फाई ना हो जाएं कि मेरे को ये मिल गया बस आगे कुछ नहीं दिखेगा, है ना।
हम्म।
नेवर सेटिस्फाई और never stop anywhere, so keep on moving, keep on going. इसी का नाम लाइफ है, इसी का नाम जिंदगी है बच्चों, है ना?
और सर मैंने आपके मेंस के भी क्वेश्चंस देखे थे जो आप पढ़ाते हैं INSTITUTE पे, इंटरव्यू के प्रिपरेशन के टाइम भी मैंने IBPS PO का मेंस था, तो उसके रिगार्डिंग मैंने जो बच्चे यहाँ पे पढ़ रहे थे, मैंने उनसे उनके मेंस के क्वेश्चन देखे थे।
हाँ। हम्म। हाँ। हाँ। हाँ।
तो सर आपने जिस लेवल के क्वेश्चंस करवाए हैं सर, उसी लेवल के क्वेश्चंस आ रहे हैं एग्जाम में भी।
हाँ। चलो ठीक है।
तो सर मेंस की भी तैयारी बहुत अच्छे से करवा रहे हैं।
तो तो आगे जो भी बच्चे पढ़ रहे हैं आगे के लिए, क्योंकि आईबीपीएस का कैलेंडर भी आ गया है 2024 का, तो आगे बच्चों के लिए आप यही है मुकुल का भी और हमारे IBS की पूरी टीम की तरफ से यही कहना है कि बच्चों अच्छे तरीके से आप प्रिपरेशन करें, बेस्ट विशेज़ और बढ़िया तरीके से आपके रिजल्ट्स आएँ।
हम्म। हाँ जी सर, 24 का।
जैसे आज मुकुल ने करके दिखाया बच्चों, नाम हमारा भी रोशन किया, अपने पेरेंट्स का नाम रोशन किया, अपने स्कूल का नाम, कॉलेज का नाम, तो आप भी उसी तरह से आगे आने वाले समय में अपना और अपने पेरेंट्स का और हमारा नाम रोशन कीजिए। तो इसी के साथ आ, मुकुल को हम अगेन वंस अगेन बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशन बोलते हैं Mukul, और बेस्ट विशेज़ देते हैं, आशीर्वाद देते हैं कि आप आगे अपनी अपनी जॉब में बहुत अच्छे तरीके से आगे प्रोग्रेस करें और प्रमोशन लेते जाएँ आगे आगे और आपका काम बहुत बढ़िया से चलता रहे और ज़िंदगी में सदा खुश रहें।
Thank thank हाँ जी। Thank you sir.
ठीक है?
Thank you sir.
Thank you thank you.